अस्सलाम वालेकुम। आज हम addition and subtraction of vectors और parallelogram law जो हमने पहले पढ़ा था उस पर न्यूमेरिकल्स करेंगे। तो सबसे पहला न्यूमेरिकल है find the net force on a body. बहुत इजी सा न्यूमेरिकल है ये। एक बॉडी है, इसके ऊपर फोर्सेस एक्ट कर रही हैं। एक फोर न्यूटन फोर्स है जो नीचे की तरफ एक्ट कर रही है और यहाँ से फोर न्यूटन फोर्स जो है वो ऊपर की तरफ एक्ट कर रही है। ये एक फोर न्यूटन इस तरफ को, ये सिक्स न्यूटन इस तरफ को। तो हमने क्या करना है, हमने नेट फोर्स मालूम करनी है जितनी भी फोर्सेस इस पर एक्ट कर रही हैं। तो जब भी फोर्सेस ऑपोजिट डायरेक्शन में लग रही हों, ठीक है, तो वो एक दूसरे को कैंसिल आउट कर देती हैं। फॉर एग्जांपल ये देखो, ये वाली फोर न्यूटन ऊपर को लग रही है, ये फोर न्यूटन ऊपर को और ये फोर न्यूटन नीचे को, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, फोर न्यूटन में से फोर सब्ट्रैक्ट करेंगे तो ज़ीरो हो जाएगा, यानी कि ये वाली फोर्स इस फोर्स को कैंसिल आउट कर देगी। ये दोनों तो हो गई कैंसिल आउट वाई एक्सिस वाली। एक्स एक्सिस वाली देखो, <clears throat> एक्स एक्सिस में फोर्स जो है, एक फोर्स इस तरफ को एक्ट कर रही है सिक्स न्यूटन, ये सिक्स न्यूटन फोर्स है और दूसरी है फोर न्यूटन फोर्स। दोनों एक ही डायरेक्शन में एक्ट कर रही हैं, तो डायरेक्शन सेम हो vectors की तो हम सिंपल स्केलर्स की तरह उनको ऐड कर सकते हैं। तो सिंपली छः न्यूटन में चार न्यूटन ऐड, ऐड कर देंगे, टेन न्यूटन जो है वो हमारा आंसर आ जाएगा। और डायरेक्शन क्या होगी, डायरेक्शन वही होगी जिस डायरेक्शन में दोनों vectors हैं। तो इसमें इसको ऐड कर दिया तो ये रिजल्टेंट जो है ये टेन न्यूटन हो जाएगा, थोड़ा बड़ा, लेकिन जो इसकी डायरेक्शन है वो वही रहेगी। तो टेन न्यूटन फोर्स है मैग्नीट्यूड नेट फोर्स, और डायरेक्शन कौन सी है, positive X axis. Next question है find magnitude and direction of resultant force. ये वही बॉक्स है, उस पर कुछ फोर्सेस लग रही हैं, इसका हमने क्या करना है, रिजल्टेंट मालूम करना है, ठीक है। अब यहाँ पे देखो कि ये वाली फोर्स टू न्यूटन नीचे की तरफ लग रही है और ये वाली फाइव न्यूटन ऊपर की तरफ लग रही है, ठीक है। ये फाइव न्यूटन ऊपर की तरफ है इस बॉक्स के ऊपर और टू न्यूटन जो है वो नीचे की तरफ है, ठीक है। तो फाइव में से ऑपोजिट डायरेक्शन में है, या इसको यूँ भी कह लो कि फाइव एन जो है वो पॉजिटिव वाई एक्सिस में है तो इसको पॉजिटिव लेंगे, ये टू एन जो है वो नेगेटिव वाई एक्सिस में है, इसको नेगेटिव लेंगे। या जो भी दो फोर्सेस दो vector ऑपोजिट हो तो रिजल्टेंट उनको सब्ट्रैक्ट करके निकाल लेते हैं। तो यहाँ पे कितनी फाइव में से टू निकालो तो कितना हो जाएगा? <clears throat> थ्री न्यूटन। अब इस थ्री न्यूटन की ये जो वाई एक्सिस में है, इस थ्री न्यूटन की डायरेक्शन क्या होगी? डायरेक्शन वही होगी, ये देखो बड़े वेक्टर में से छोटा वेक्टर निकाला है तो डायरेक्शन इतना वेक्टर ये छोटा निकाल दिया तो डायरेक्शन जो है वो बड़े वेक्टर वाली ही होगी। तो ये वाली होगी ऊपर की तरफ डायरेक्शन, ठीक है। अगर मैं इस बॉक्स को यहाँ पे एक पॉइंट कंसिडर कर लूँ, लेट्स से कि ये हमारा बॉक्स है, फ्री बॉडी डायग्राम में इसकी बनाऊँ, तो फाइव न्यूटन में से टू न्यूटन निकला तो थ्री न्यूटन किस तरफ को, ऊपर की तरफ, तो ये थ्री न्यूटन है, ठीक है। अब यहाँ पे ये वाली एक्स एक्सिस वाली देख लो, सेवन न्यूटन इस तरफ है, थ्री न्यूटन इस तरफ है, तो बड़ा क्या है, कौन सी है, सेवन न्यूटन, सेवन में से थ्री निकाल दो तो कितने होगी, फोर, फोर हो जाएगा। और फोर की डायरेक्शन क्या होगी, जो बड़े वेक्टर की डायरेक्शन है, ये इतने में से इतना निकाल दिया तो डायरेक्शन क्या होगी, यही होगी सेवन न्यूटन, ठीक है। तो सेवन न्यूटन वाली डायरेक्शन होगी, तो ये क्या हो गया, ये हो गई फोर <clears throat> न्यूटन। अब हमने क्या करना है, वो पूछ रहे हैं कि ये अब ये दो वेक्टर हमारे पास जो आ गए हैं, वो पूछ रहे हैं कि डायरेक्शन नेट फोर्स जो है, रिजल्टेंट जो है, इनका पहले रिजल्टेंट निकालो, फिर उस रिजल्टेंट का मैग्नीट्यूड और डायरेक्शन बताओ, ठीक है। अब यहाँ पे हमने कौन सा लॉ लगाना है, यहाँ पे हमने parallelogram law, लॉ लगाना है, ठीक है। जब भी हमारे पास दो वेक्टर्स इस तरह हों कि दोनों की टेल्स मिल रही हों, तो हम क्या करते हैं, उस पर parallelogram law लगा देते हैं। इसको मैं दोबारा बना लेती हूँ। ये है हमारे पास थ्री न्यूटन फोर्स और ये है फोर न्यूटन फोर्स इस तरफ को। अब हम क्या करेंगे, हम इन दो वेक्टर्स की पैरेललोग्राम एक बनाएंगे। कैसे बनाएंगे, फॉर एग्जांपल ये वाला एक वेक्टर है, ये वाला वेक्टर इसके बिल्कुल पैरेलल एक वेक्टर ड्रॉ करेंगे उतने ही मैग्नीट्यूड का उसी डायरेक्शन में, ठीक है। ये वाला इसको मैंने ऐसे ड्रॉ कर दिया और ये वाला जो है वेक्टर इसके भी बिल्कुल पैरेलल एक वेक्टर ड्रॉ करेंगे। तो ऐसे ये देखो, ये हमारे पास एक पैरेललोग्राम बन गई। पैरेललोग्राम में ऑपोजिट जो साइड्स होती हैं उनकी लेंथ जो होती हैं वो सेम होती है। ये लेंथ ये लेंथ सेम है, ये लेंथ ये लेंथ सेम है। जब पैरेललोग्राम बन जाएगा तो जहाँ पे दो वेक्टर्स जो हैं, ठीक है, जहाँ पे दो वेक्टर्स की टेल मिल रही थी वहाँ से डायगनली जो या ये वाला जो वेक्टर होगा ये हमारे पास एफ नेट होगा या रिजल्टेंट होगा, ठीक है। <clears throat> अब यहाँ पे रिजल्टेंट का फार्मूला हमने पीछे पढ़ा है कि रिजल्टेंट क्या है, एफ नेट ही यहाँ पे रिजल्टेंट है। फार्मूला क्या पढ़ा है कि F net is equal to, formula पहले दूसरे वाला लिख लेती हूँ यहाँ पे, पहले वेक्टर का स्क्वायर प्लस दूसरे वेक्टर का square plus two A B cos theta. Theta angle किस किस के दरमियान है, ए एंड बी के दरमियान। तो यहाँ पे रिजल्टेंट की जगह एफ नेट, यहाँ पे इसी फॉर्मूले को अप्लाई कर सकते हैं। पहला वेक्टर कौन सा, कोई सा भी ले लो, इसको पहला वेक्टर ले लो, इसको एफ वन ले लो, इसको एफ टू ले लो। तो एफ वन पहले वेक्टर का स्क्वायर पहला वेक्टर कितना है? फोर, तो फोर का स्क्वायर प्लस दूसरा वेक्टर कौन सा है? ये वाला, इन दोनों का ही रिजल्टेंट निकालना है ना, तो दूसरा वेक्टर थ्री का स्क्वायर प्लस टू पहला वेक्टर, पहला वेक्टर, पहला वेक्टर कौन सा है? फोर एंड दूसरा वेक्टर, दूसरा वेक्टर कौन सा है? थ्री और कोस थीटा। थीटा एंगल किसके दरमियान है? दोनों वेक्टर्स के दरमियान। तो एक ये वेक्टर है, एक ये वेक्टर है, दोनों के दरमियान एंगल कितना है? नाइन्टी। तो यहाँ पे क्या आ जाएगा? कोस नाइन्टी। अब कोस नाइन्टी कितना होता है? कोस नाइन्टी होता है ज़ीरो। ये ज़ीरो है, ये इसके साथ मल्टीप्लाई करके इस सारे को क्या कर देगा? ज़ीरो कर देगा। तो एफ नेट हमारे पास कितनी आ जाएगी? चार, ये सोलह हो जाएगा, ये प्लस नौ हो जाएगा। यहाँ से सोलह में अगर हम नौ ऐड कर दे तो हमारे पास कितना आ जाएगा जवाब? ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी फाइव। तो यहाँ पे एक दफ़ा ऐड करके देख लेते हैं, पच्चीस, ठीक है, पच्चीस ही आता है। तो पच्चीस का जो है स्क्वायर रूट लेंगे तो हमारे पास कितना जवाब आ जाएगा? रिजल्टेंट जो आया जाएगा फाइव न्यू, न्यूटन रिजल्ट आ जाएगा। तो ये रिजल्टेंट जो है इसका मैग्नीट्यूड कितना है? फाइव न्यूटन। अब दूसरा है, दूसरा वो डायरेक्शन भी पूछ रहे हैं, इस रिजल्टेंट की जो है वो डायरेक्शन बताओ। जब भी हमने प्लेन में वेक्टर की डायरेक्शन बतानी होती है तो हम क्या कर कैलकुलेट करते हैं? हम थीटा कैलकुलेट करते हैं। थीटा कैलकुलेट करने के लिए हमारे पास फॉर्मूला होता है tan theta is equal to, यहाँ पे हम वाई एक्सिस ले लेते हैं, नीचे एक्स एक्सिस ले लेते हैं, ठीक है। अब ये देखो, ये, ये नेट है, तो ये वाला एंगल, ये वाला एंगल, ये वाला एंगल होगा, एक्स एक्सिस के साथ एंगल होगा या वाई एक्सिस के साथ एंगल हो, होगा। तो जब भी ये फार्मूला यूज़ करते हैं, ठीक है, तो हमेशा ये जो थीटा होता है ना, जिन वाई और एक्स एक्सिस के दरमियान होता है ना, वहाँ एक्स एक्सिस से ये एंगल होता है, ठीक, थीटा, ठीक है। ये कौन सा एंगल होता है? ये एक्स एक्सिस से। तो ये वेक्टर है, ये वाई एक्सिस है, ये एक्स एक्सिस है, तो ये वाला थीटा होगा, ये वाला एंगल है, ठीक है। इसको हम यहाँ से देख भी सकते हैं, ये थीटा है, थीटा, थीटा के सामने जो होता है टेन थीटा किसके बराबर होता है? टेन थीटा बराबर होता है वर्टिकल डिवाइडेड बाय बेस, ठीक है। तो ये वर्टिकल है, ये सामने वाला क्या है? वर्टिकल थ्री न्यूटन, ये थ्री न्यूटन है तो ये भी थ्री न्यूटन है, तो ये वर्टिकल है और बेस कितना है? फोर। तो इसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं, या इसको यूँ भी कह लो कि वाई एक्सिस में कितना है? थ्री, वाई एक्सिस, ये देखो ये फार्मूला से ही कर लो इसको, टेन थीटा किसके बराबर होता है, वर्टिकल, सामने वाला वर्टिकल डिवाइडेड बाय बेस। तो वर्टिकल कितना है, ये वाला थ्री न्यूटन है, ये भी थ्री न्यूटन है, तो ये भी थ्री न्यूटन है, तो थ्री डिवाइडेड बाय फोर। अब यहाँ पे एक आपने ट्रायंगल हमेशा याद रखनी है, ये वाली, ठीक है, इससे आपको एंगल्स जो हैं वो याद रहेंगे। ये फाइव होता है, ये थ्री होता है और ये फोर होती है। ये नाइन्टी एंगल्स यहीं रखने हैं, ठीक है, थ्री थर्टी सेवन डिग्री और ये फिफ्टी थ्री डिग्री, ठीक है। अब यहाँ पे देखो, ये अगर मैं कहूँ कि टेन थीटा, ये थर्टी सेवन है ना, तो टेन यहाँ से टेन थर्टी सेवन किसके बराबर होगा, vertical three divided by base, ठीक है। तो अब ये देखो, ये थीटा जो है किसके बराबर आ जाएगा, थर्टी सेवन के, तो टेन थर्टी सेवन बराबर है थ्री डिवाइडेड बाय फोर। तो एंगल क्या आएगा, यहाँ पे एंगल आएगा थर्टी सेवन डिग्री, यानी कि ये जो वेक्टर है इसकी एक्स एक्सिस से जो डायरेक्शन है ना, यानी कि डायरेक्शन अगर आपने देखनी है तो एक्स एक्सिस से चलते जाओ चलते जाओ, जैसे ही थर्टी सेवन डिग्री आएगा वहाँ पे स्टॉप हो जाना है, यही वाली जो है वो डायरेक्शन होगी। तो एंगल कितना आएगा, थर्टी सेवन डिग्री, ठीक है। <clears throat> ये हो गया हमारा नेक्स्ट सेकंड वन क्वेश्चन। अब थर्ड है, a car running at ten metre per second west. एक कार है वेस्ट की तरफ जा रही है, हमें पता है कि ऊपर वाला जो होता है वो नॉर्थ होता है, नीचे वाला साउथ होता है, इधर वेस्ट होता है, इधर ईस्ट होता है, ठीक है। तो कार किस तरफ को, a car running at ten metre per second takes sharp turn, west की तरफ रन कर रही है। सबसे पहले तो वेस्ट की तरफ ये कार है, वेस्ट की तरफ रन कर रही है टेन मीटर पर सेकेंड से, ठीक है। वेलोसिटी दी है कितनी, टेन मीटर पर सेकंड। वेस्ट इस तरफ को होता है ना, ये देखो वेस्ट इस तरफ को है, तो वहाँ पे जाने के बाद टेक्स शार्प टर्न, यहाँ से बिल्कुल एक सीधी टर्न लेती है इस तरफ को एंड नॉर्थ की तरफ, ये देखो नॉर्थ की तरफ, and continues moving with ten metre per second, और टेन मीटर पर सेकंड से ही यहाँ पे ये मूव करना जारी रखती है। ये अगर वी वन है तो इसको हम कह लेते हैं वी टू कह लो, ठीक है। अब पूछ क्या रहे हैं, if it takes two second, अगर टाइम जो है टू सेकेंड लगता है इसको, फाइंड एक्सेलरेशन। वो क्या कह रहा है कि एक्सेलरेशन मालूम करो। अब एक्सेलरेशन का फार्मूला हमें पता है, change in velocity divided by change in time, और वेलोसिटी जो है वो change in final velocity minus initial velocity divided by delta T.
ठीक है। अब यहाँ पे हमने क्या मालूम करना है, एक्सेलरेशन मालूम करना है, यानी कि एक्सेलरेशन की मैग्नीट्यूड भी मालूम करना है और उसकी डायरेक्शन भी बतानी है किस तरफ को होगी। वेक्टर लिखा हुआ है ना, तो दोनों चीज़ें बतानी पड़ेंगी, मैग्नीट्यूड भी बताना पड़ेगा और डायरेक्शन भी बतानी पड़ेगी। यहाँ पे टाइम हमें दिया हुआ है टू सेकेंड। हमने अब क्या मालूम करना है, V two minus V one. ये दोनों क्या हैं, ये दोनों vectors हैं। तो हम vectors का सब्ट्रैक्शन कैसे करते हैं, जिस वेक्टर को हमने निकालना होता है पहले उसकी डायरेक्शन चेंज करते हैं तो वो नेगेटिव हो जाता है और फिर दूसरे वेक्टर में उसको ऐड कर देते हैं। ठीक है, अब देखो हमने वी वन को सब्ट्रैक्ट करना है वी टू में से। पहले हम क्या करेंगे, <clears throat> जो वी वन है उसको ऑपोजिट कर देंगे, यानी कि उसकी डायरेक्शन जो है वो क्या कर देंगे, चेंज कर देंगे। तो वो क्या हो जाएगा, वो हो जाएगा नेगेटिव वी। अब यहाँ पे ये वी टू है, ये वी वन है, इसके डायरेक्शन को हमने क्या करना है, पहले ऑपोजिट करना है। ये देखो वी टू ऐसे ही, ठीक है। अब वी जो वी वन है वो इस तरफ को था पहले, इसकी डायरेक्शन चेंज कर देंगे तो ये क्या हो जाएगा, ये इस तरफ को हो जाएगा। ठीक है, तो ने-, वी जो है वो नेगेटिव वी वन बन जाएगा, जिसकी वैल्यू होगी टेन मीटर पर सेकेंड। और वी टू कितना है, वो है टेन मीटर, वो भी टेन मीटर पर सेकेंड। ठीक है, अब हमने क्या करना है, वी टू, वी टू जमा माइनस वी वन कर देना है। ठीक है, यही किसके बराबर होगा, इसके बराबर। सिंपली इन दो vectors को हमने क्या कर देना है, ऐड कर देना है parallelogram law से। ठीक है, अब ये जो है यहाँ पे ये क्या है, ये हमारा resultant vector होगा। हम सम, सम ही कर रहे हैं ना, सब्ट्रैक्ट, अ, ऑपोजिट vectors को दूसरे वेक्टर में सम कर रहे हैं, या इसको सब्ट्रैक्ट कह सकते हैं। ठीक है, सब्ट्रैक्ट कर रहे हैं। तो ये जो रिजल्टेंट है ये अब हम कैसे मालूम करेंगे, ये जो दो vectors हैं इनकी फिर पैरेललोग्राम बनाएंगे। कैसे बनाएंगे, एक ये वाला वेक्टर है बिल्कुल इसके ऑपोजिट यहाँ पे एक <clears throat> ऐसे एक वेक्टर ड्रॉ करेंगे ऐसे करके। ठीक है, और फिर ये वाला जो वेक्टर है बिस-, बिल्कुल इसी के पैरेलल एक उसी साइज़ का मैग्नीट्यूड का वेक्टर ड्रॉ करेंगे, ये पैरेललोग्राम बन गई। फिर ये जहाँ पे मिल रहे हैं वहाँ से डायगोनली ये वाला जो होगा ये रिजल्टेंट होगा, रिजल्टेंट यानी कि V two minus V one. अब ये वाला हम कैलकुलेट कैसे करेंगे, V two minus, minus V one, ये वाला V two vector minus V one, वही वाला फार्मूला, पहले वेक्टर का स्क्वायर जमा दूसरे वेक्टर का स्क्वायर माइनस टू पहला वेक्टर दूसरा वेक्टर। अब यहाँ पे जो है वो सब्ट्रैक्ट कर रहे हैं, तो सब्ट्रैक्ट करने के लिए जो वेक्टर का, अ, में फार्मूला जो होता है वो उसका साइन चेंज हो जाता है। फॉर एग्जांपल पहले वेक्टर का स्क्वायर प्लस दूसरे वेक्टर का स्क्वायर, यहाँ पे माइनस लगेगा। यहाँ पे क्या था, यहाँ पे प्लस था, जब ऐड करते हैं तो प्लस आता है, जब सब्ट्रैक्ट करते हैं तो माइनस आ जाएगा। Two A B cos theta. अब दो वेक्टर्स के दरमियान, यहाँ पे दो वेक्टर कौन कौन से हैं, पहला वेक्टर है, इसको ले लो वी वन, पहला वेक्टर कौन सा है वी वन, वी वन का स्क्वायर कितना है, ये टेन है, टेन का स्क्वायर प्लस दूसरा वेक्टर कौन सा है वी टू, ये भी कितना है टेन, टेन का स्क्वायर। अब माइनस टू, पहला वेक्टर भी टेन है, दूसरा वेक्टर भी टेन है, और उनके दरमियान एंगल कितना है, ये एक वेक्टर दूसरा ये वेक्टर, तो एंगल कितना है नाइन्टी। तो ये वाला जो है कोस नाइन्टी जब यहाँ पुट करूँगी, ये देखो कोस नाइन्टी पुट किया है, तो ये सारा क्या हो जाएगा यहाँ पे, ये तो हो गया ज़ीरो, तो पीछे रिजल्टेंट क्या बच गया हमारे पास, रिजल्टेंट क्या बच गया, ये रिजल्टेंट किसके बराबर है, V two minus V one के बराबर है। तो ये रिजल्टेंट जो है ये कितना हो गया दस, ये सौ प्लस और ये भी सौ, तो ये हो जाएगा V two minus V one is equal to under root two hundred. अब टू हंड्रेड का अंडर रूट का कैसे लेंगे, यहाँ पे ले लेते हैं, ये टू हंड्रेड है, यहाँ से दस ले लेते हैं, दस दो बार ये बीस हो जाएगा, दस दो बार बीस और दो एक बार दो, ये टेन स्क्वायर हो जाएगा, यहाँ पे टेन का स्क्वायर ज़रब टू ऐसे करके, तो ये V two minus V one कितना आ जाएगा, ये टेन जो है वो बाहर आ जाएगा और अंडर रूट टू जो है वो अंदर रह जाएगा। तो ये जो वैल्यू आ गई हमारे पास V two minus V one की, ये हम यहाँ पे पुट कर देंगे। एक्सेलरेशन जो है <clears throat> कितनी आई, ten under root two divided by time कितना है टू सेकेंड, तो ये कट जाएगा। एक्सेलरेशन का मैग्नीट्यूड ये आ गया, ठीक है। डायरेक्शन क्या होगी, डायरेक्शन ये देखो ये कौन सी डायरेक्शन है, ये नॉर्थ ईस्ट के दरमियान में है कहीं, यानी कि ये देखो ये होता है नॉर्थ होता है, ये ईस्ट होता है, तो नॉर्थ ईस्ट जो होगी वो इसकी क्या होगी, डायरेक्शन होगी, ठीक है। यहाँ पे एक और बात कि ये जो एक्सेलरेशन है ये कब का है, यहाँ पे पहले टेन मीटर पर सेकंड से चलती आ रही थी, बाद में टेन मीटर पर सेकंड से नॉर्थ की तरफ जाने लगी। ये एक्सेलरेशन तब का है जब उसने टर्न लिया, टर्न लेने में दो सेकंड लगे, तो उस दौरान जो एक्सेलरेशन आया, ठीक है, वो वाला एक्सेलरेशन यहाँ पे हमने कैलकुलेट किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है फाइंड करेक्ट एंगल्स, यहाँ पे हमने करेक्ट एंगल्स मालूम करने हैं, ठीक है। करेक्ट एंगल्स मतलब हमेशा वो वाले एंगल्स जो करेक्ट होते हैं जो हेड टू हेड के दरमियान हो या टेल टू टेल के दरमियान हो, यानी कि <clears throat> हेड, हेड टू हेड, यानी कि ऐसे हेड के साथ हेड मिल रहा हो और यहाँ पे एंगल हो, ये करेक्ट होता है। या दूसरा जो होता है टेल टू टेल, टेल से कोई वेक्टर है उसकी टेल से टेल मिली हुई है, यहाँ पे ये वाला एंगल या ये वाला एंगल करेक्ट होता है, ठीक है। ये दोनों एंगल जो होते हैं वो करेक्ट होते हैं। <clears throat> अब यहाँ पे करेक्ट एंगल कैसे है, पहला देखो, ये देखो एक ये वाला वेक्टर है बी वेक्टर और एक ए वेक्टर है, दोनों की टेल से टेल मिली हुई है ना, एंगल 90 है, ये 90 एंगल जो है वो बिल्कुल करेक्ट है। अब दूसरे वाला देखो, यहाँ पे ये बी वेक्टर है और ये ए वेक्टर है, दोनों की हेड टू हेड मिले हुए हैं, ठीक है, 70 डिग्री, ये भी करेक्ट एंगल है। <clears throat> अब तीसरा देखो, यहाँ पे ये वाला एक वेक्टर है और दूसरा ये वाला एक वेक्टर है, ठीक है, हेड के साथ टेल मिली हुई है और वहाँ पे एंगल ऐसे बन रहा है, तो ये करेक्ट एंगल नहीं है, इसको हमने करेक्ट करना है। करेक्ट कैसे करेंगे, ये 3 वाला यहाँ पे करेक्ट करते हैं। पहले हम क्या करेंगे, हम एक किसी एक वेक्टर को लेके पैरेलल डिस्प्लेस कर लेंगे। फॉर एग्जांपल अगर ए, ए है तो <clears throat> ए को यहाँ ऐसे डिस्प्लेस कर लो, या बी है बी को ऐसे डिस्प्लेस कर लो, तो दोनों, अ, चीज़ें हम कर सकते हैं। मैं क्या करूँगी, मैं ए को डिस्प्लेस कर लेती हूँ। लेट्स से कि ये बी वेक्टर मैं यहाँ पे दोबारा बनाती हूँ, ये वाला बी वेक्टर, ठीक है। अब मैंने क्या करना है, ये जो ए वेक्टर है ना, इसको मैंने बिल्कुल उठा के पैरेलल डिस्प्लेस करना है, बिल्कुल पैरेलल ला, ला के इसके साथ इसकी टेल के ट-, साथ टेल मिला देनी है, यानी कि ऐसे ले आना है इसको नीचे, ठीक है। अब जब मैं इसको ऐसे नीचे लेके आऊँगी, डायरेक्शन मैग्नीट्यूड कुछ भी चेंज नहीं करना, सेम टू सेम वैसे ही होना चाहिए। तो ये कैसे हो जाएगा, ऐसे। तो ये मैंने क्या किया, मैंने ए वेक्टर को पैरेलल यहाँ पे डिस्प्लेस करके नीचे ले आई। अब ये वाला जो एंगल होगा ना, ये वाला करेक्ट एंगल है, ठीक है। अब 120 यहाँ पे कैसे बनेगा, 120 एंगल देखो, ये वाला एंगल, ये बी जो है वो ए के साथ बना रहा था, यहाँ पे भी बनाएगा, यहाँ सिर्फ हमने, अ, वेक्टर जो है वो डिस्प्लेस किया, लेकिन एंगल 120 यहाँ पे भी बनेगा। कैसे, देखो कि ये जो बी है इसको थोड़ा सा पीछे ऐसे डिस्प्लेस कर लो, पीछे डिस्प्लेस कर दिया, पीछे को थोड़ा सा एक्सटेंड कर लो, ठीक है। और ये देखो ये बी वेक्टर पूरा, ये बी वेक्टर ए वेक्टर के साथ ऐसे करके ये देखो ये वाला जो एंगल बना रहा था ये कितना था, 120। ये देखो यही वाला एंगल हमने क्या कर दिया, यहीं पे बना दिया। अब ये वाला एंगल 120 है, ये वाला मालूम करना है। अब हमें पता है जब भी कोई स्ट्रेट लाइन होती है तो ये वाला जो एंगल होता है ये ऐसे करके 180 होता है। ये 120 है तो ये क्या है, ये सीधी लाइन है, तो ये वाला एंगल जो होगा इतना यहाँ से लेके यहाँ तक ये कितना है, 180। ये 180 है पूरा, और ये कितना है, ये 120 है। तो 180 में से 120 निकाल दें तो हमारे पास ये वाला एंगल बच जाएगा। तो 180 में से मैंने निकाल दिया 120 <clears throat> तो एंगल मेरे पास कितना आ जाएगा, 60। तो ये वाला जो एंगल है ना, ये वाला एंगल ये कितना निकल के आया, ये 60 एंगल है। अब ये देखो ये एंगल टेल टू टेल है, तो ये वाला एंगल जो है वो करेक्ट <clears throat> angle है। इसी तरह ये वाला देखो, इसमें भी सेम इसी तरह हमने करना है। ये इसको ए वेक्टर कह लो, इसको बी कह लो, ठीक है। अब ये एंगल देखो कहाँ पे बन रहा है, हेड और टेल जहाँ पे मिल रही है वहाँ पे ये एंगल बन रहा है। इसमें भी ऐसे ही हमने करना है, इसको करेक्ट एंगल मालूम करना है इसका। ये ए वेक्टर बिल्कुल ऐसे ही रहने दो और बी वेक्टर जो है उसको डिस्प्लेस करके थोड़ा सा ऐसे ले आओ। देखो लेंथ वगैरह सारी डायरेक्शन सेम टू सेम रहने देनी है, बस पैरेलल ऐसे डिस्प्लेस करके यहाँ पे लेके आना है, ठीक है। अब ये जो एंगल होगा ये वाला करेक्ट एंगल होगा, ठीक है। अब ये पिछले वाला 140 एंगल भी यहाँ पे बनाना है, ये कैसे बन रहा था, ये जो ए वेक्टर है ये ऐसे करके बी वेक्टर के साथ ये एंगल बना रहा था, सेम वैसे ही इसको थोड़ा सा एक्सटेंड कर लो तो यहाँ पे ये वाला जो एंगल है, ये वाला ए वेक्टर बी के साथ ये वाला एंगल जो बना रहा था ये कितना है, 140। इसी तरह ये टोटल एंगल जो होगा ये सारा, ये कितना था, 180। तो 180 में से ये पूरे 180 में से 140 ये वाला एंगल निकाल दो तो पीछे <clears throat> ये वाला जो एंगल होगा ये कितना बच जाएगा, 180 माइनस 140, तो कितना एंगल बच जाएगा, 40, ठीक है। 180 में से 140 निकाल दिया तो ये वाला जो एंगल होगा ये क्या होगा, ये करेक्ट एंगल होगा, ठीक है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा फाइंड रिजल्टेंट। ये दो vectors हैं ए और ये दूसरा वेक्टर है, इस, इसका मैग्नीट्यूड 3 यूनिट है, इसका मैग्नीट्यूड भी 3 यूनिट है, ये बी वेक्टर है, इसको बी वेक्टर कह लो। ये ऐसे जा रहा है, ये ऐसे जा रहा है, तो हमने क्या करना है, हमने इसका रिजल्टेंट मालूम करना है। रिजल्टेंट मालूम करने का फार्मूला वही, रिजल्टेंट जो है, resultant is equal to फर्स्ट वेक्टर का स्क्वायर प्लस सेकंड वेक्टर का square plus two first vector second vector cos theta. अब यहाँ पे थीटा एंगल जो है वो किस किस के दरमियान है, वेक्टर ए और वेक्टर बी के दरमियान। मैं क्या करती हूँ, मैं इसको यहाँ पे मिला लेती हूँ दोनों को हेड टू टेल रूल से। जैसे कि ये वेक्टर ए है, ए कितने थ्री यूनिट है इसका, और ये वेक्टर जो है यहाँ पे उठा के मैंने इसके साथ ऐसे करके मिला दिया, ठीक है। और दोनों के दरमियान एंगल ये देखो ये एक्स एक्सिस में ही है ना, तो यहाँ पे ला के लगा दूंगी तो ये बी वेक्टर है, दोनों के दरमियान एंगल कितना दिया हुआ है सिक्सटी। तो अब मैं क्या करूँगी कि ये जो एंगल है थीटा यहाँ पे सिक्सटी पुट कर दूँगी, ठीक है। अगर मैं यहाँ पे सिक्सटी पुट कर दूँगी तो ये क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा। क्यों? क्योंकि मैंने अभी आपको बताया है यहाँ पे दो एंगल ही करेक्ट होते हैं, या टेल टू टेल या हेड टू हेड में के दरमियान जो बन रहा हो। यहाँ पे क्या है, यहाँ पे जहाँ पे एंगल बन रहा है वहाँ हेड के साथ टेल मिल रही है, तो ये एंगल सही नहीं है। तो हमें कौन सा सही एंगल पहले बनाना है, तो सही एंगल कैसे बनाएंगे, वही पैरेलल डिस्प्लेस कर लो, चाहे ये वाले वेक्टर को ऐसे ले जाओ इधर, चाहे ये वाले वेक्टर को ऐसे ले जाओ। अब मैं क्या करूँगी, ये मेरे पास क्या है, ये ए वेक्टर है और ये जो बी वेक्टर है इसको मैं कैसे ऐसे पैरेलल करके ऐसे डिस्प्लेस कर लेती हूँ, ये वाला वेक्टर, ठीक है। तो ये मेरे पास बी वेक्टर। अब ये जो एंगल बनेगा ना, ये वाला, ये सही एंगल है, ये यहाँ पे पुट करेंगे, ठीक है। अब ये वाला कौन सा एंगल है, <clears throat> ये जो यहाँ पे बन रहा था, क्या ये कैसे, ये एंगल कैसे मालूम करेंगे, ये बन रहा था ए और इस एंगल के दरमियान, ये देखो एक्स एक्सिस, यहाँ से देख लो, ये एक्स एक्सिस और इस वेक्टर के दरमियान बन रहा था। थोड़ा सा अगर मैं ए वेक्टर को, जैसे मैंने वहाँ पे वेक्टर बनाए हैं, ठीक है, इसको थोड़ा सा मैं एक्सटेंड कर दूँ, यहाँ पे ए और ये वाला ऐसे करके बन रहा था, तो यही ए को मैं एक्सटेंड कर दूँ यहाँ पे, तो ये जो वेक्टर बन रहा था यहाँ पे, ये कौन सा था, ये था सिक्सटी, ठीक है। अब ये वाला एंगल हमें चाहिए, तो ये पूरा जो होता है ये वाला, ये वन एटी है, ये पूरा वन एटी है, वन एटी में से ये वन सिक्सटी निकाल दूंगी तो मेरे पास ये दो vectors के दरमियान जो एंगल है ये वाला निकल के आ जाएगा। ये कितना है, ए वन एटी माइनस सिक्सटी, तो ये कितना निकल के आ जाएगा, ये आ जाएगा वन ट्वेंटी डिग्री। थीटा जो है वो कितना आ गया, वन ट्वेंटी।
सही है। तो ये वाला एंगल अब हमने यहाँ पे पुट करना है और हमने यहाँ से वैल्यूज़ जो है वो निकाल लेनी है। सेम उसी तरह पहला वेक्टर थ्री स्क्वायर, दूसरा वेक्टर कितना है वो भी थ्री स्क्वायर है, plus two A B cos one twenty. तो यहाँ पे ये पुट करके यहाँ पे रिजल्टेंट हमारे पास आ जाएगा, ठीक है। तो इस तरह रिजल्टेंट हम मालूम कर सकते हैं। अब अगर डायरेक्शन ड्रॉ करनी हो तो डायरेक्शन भी वही पैरेलल हो, ये, ये एक वेक्टर है और दूसरा वेक्टर ये बी है, ये ए है, ठीक है। इनकी डायरेक्शन ड्रॉ करनी हो तो हमने क्या इसकी पैरेललोग्राम बना लेनी है, बिल्कुल इसके पैरेलल सेम डायरेक्शन, उतना ही एंगल, उतने ही एंगल पे उतना ही मैग्नीट्यूड का एक वेक्टर ड्रा करना है। ये इसका पैरेलल वेक्टर, ये इसका पैरेलल वेक्टर, तो ये जी यहाँ से लेके यहाँ तक जो है ये resultant vector की जो होगी क्या होगी, डायरेक्शन होगी, ठीक है। तो ये सिंपल सा क्वेश्चन था। यहाँ पे एंगल आप लोगों ने देख लेना है ज़रूर कि कैसे बना हुआ है, ठीक है। अगर एंगल करेक्ट नहीं है तो उसको करेक्ट करके हमने यहाँ पे पुट करना है, ठीक है। <clears throat> अब यहाँ पे ये तीन, अब पीछे जो है हम दो दो vectors ऐड कर रहे थे, अब यहाँ पे तीन वेक्टर ऐड करने के लिए दे दिए हैं। तो तीन vectors कैसे ऐड करेंगे, ये पहला vector head to tail rule से करते हैं इसको। ये पहला vector A four, A vector जो है वो फोर है। दूसरा वेक्टर जो है वो इस तरह इसके ऊपर रखना है कि उसकी टेल इसके हेड से ज्वाइन कर जाए, तो ये टू यूनिट है। ये कितना है, ये बी वेक्टर है, ठीक है। और तीसरा वेक्टर इस तरह रखना है कि उसकी टेल इसके हेड के साथ कोइंसाइड कर जाए, यही हेड टू टेल रूल है ना। तो ये कितना हो जाएगा, ये हो गया थ्री यूनिट और ये है सी, ठीक है। ये पहला वेक्टर लिया, रख लिया, और दूसरा वेक्टर इसके ऊपर इस तरह रखा कि उसकी टेल जो है इसके हेड से मिल जाए। फिर तीसरा वेक्टर इस तरह रखा कि उसकी टेल इस सेकंड वेक्टर जिसके ऊपर रख रहे हैं उसकी हेड से मिल जाए। अब रिजल्टेंट कैसे निकालते होते हैं, रिजल्टेंट हम निकालते हैं, हमने क्या करना होता है, जो फर्स्ट वेक्टर है, सबसे पहला वेक्टर यानी कि ए, उसकी रिजल्टेंट ऐसे ड्रॉ करना है कि रिजल्टेंट की टेल जो है वो सबसे फर्स्ट वेक्टर की टेल के साथ जुड़े और उसका हेड जो है वो सबसे आखिर वाला वेक्टर यानी कि सी के हेड के साथ मिल जाए, कुछ इस तरह करके। तो ये क्या होगा, ये रिजल्टेंट होगा। अब यहाँ पे रिजल्टेंट का मैग्नीट्यूड मालूम करने के लिए हमारे पास जो ये वाला फार्मूला है, इसमें क्या है, इसमें दो दो vectors हैं, तो यहाँ पे हम हमारे पास तीन वेक्टर है, तो ये रिजल्टेंट कैसे मालूम करेंगे, हमने इन तीन vectors को भी टू vectors में कन्वर्ट कर लेना है। पहले कैसे करेंगे, अब ये देखो ये वाला वेक्टर जो है ये इस तरफ को है फोर यूनिट वेक्टर, और ये वाला वेक्टर जो है ये इस तरफ को है थ्री यूनिट वेक्टर। <clears throat> ये फोर यूनिट इस तरफ को है और थ्री यूनिट जो है वो इस तरफ को है। तो मैंने बताया था जब अपोजिट डायरेक्शन हो तो हम क्या करते हैं, इसको सिंपली स्केलर्स की तरह आ, आ, क्या कर देते हैं, सब्ट्रैक्ट कर देते हैं। तो फोर में से थ्री निकालेंगे तो हमारे पास एक वेक्टर आ जाएगा, resultant vector इन दोनों का। कितने यूनिट, वन, ये क्या आ गया, वन यूनिट। अब ये देखो इन दोनों को कर लिया, ये वन यूनिट की डायरेक्शन क्या है, ये फोर में से तीन वाला निकाला तो ये कैसे बन जाएगा, ये हमारे पास एक यूनिट, ये निकल गया ना, थ्री यूनिट फोर में से निकल गया तो ये हमारे पास एक यूनिट वेक्टर बच जाएगा, ठीक है। इसको लेट से कि हम कह लेते हैं ए डैश कह लेते हैं, ठीक है। अब दूसरा वेक्टर कौन सा बच गया, बी, ये वाला बी टू यूनिट। अब यहाँ पे रिजल्टेंट सिंपल कैसे मालूम करना है, ये अब हमारे पास क्या आ गए हैं, दो वेक्टर्स आ गए हैं। रिजल्टेंट कैसे मालूम करना है, parallelogram law कैसे लगाना है, ये वाला वेक्टर्स जो है इसको हम डिस्प्लेस कर लेते हैं ऐसे। पैरेललोग्राम मैंने लॉ कैसे बताया था कि जब भी दो वेक्टर्स की टेल मिल रही हो ना, वहाँ पे parallelogram law लगाना है। तो यहाँ पे दो वेक्टर्स की टेल नहीं मिल रही तो टेल मिला देनी है। ये क्या है, ये ए डैश है, वन यूनिट, और इसको मैंने क्या किया, इसको यहाँ से ऐसे डिस्प्लेस कर दिया, ये वाला वही वाला टू यूनिट, इसको बी वेक्टर, ये बी वेक्टर था, ठीक है। अब क्या करना है, वही पैरेललोग्राम बना लेनी है ऐसे करके। तो ये वाला जो वेक्टर होगा ये रिजल्टेंट होगा। ये कैसे निकाल लेना है रिजल्टेंट, यहाँ पे मैं लिख देती हूँ। <clears throat> पहले वेक्टर का स्क्वायर, पहला वेक्टर कौन सा है, वन यूनिट, वन का स्क्वायर प्लस दूसरा वेक्टर कौन सा है, टू का स्क्वायर, और two A B cos theta, theta कितना है दो वेक्टर्स के दरमियान नाइन्टी, तो वो क्या हो जाएगा, ज़ीरो हो जाएगा। तो आर जो है वो हमारे पास आ जाएगा वन प्लस दो दो बार चार, और ये अंडर रूट और ये अंडर रूट फाइव, तो ये रिजल्टेंट हमारे पास आ जाएगा इसका, ठीक है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, we have two vector six and eight. को, कोई दो से वेक्टर्स हैं, उनके जो मैग्नीट्यूड है एक का सिक्स है एक का एट है। Their resultant can not be, वो पूछ रहे हैं इनका रिजल्टेंट इनमें से कौन सा नहीं हो सकता। लेट्स से कि ये जो ए वेक्टर है ये कितना है, छः है, और बी वेक्टर जो है ये कितना है, आठ है, ठीक है। अब parallelogram law में हमने पढ़ा था जो रिजल्टेंट होता है, रिजल्टेंट मैक्सिमम कितना होता है, वो होता है A plus A vector plus B vector और उनका मोड, ठीक है। और आर मिनिमम, मिनिमम जो रिजल्टेंट कितना हो सकता है वो ये वाला हो सकता है। तो आपने जब भी इस तरह का क्वेश्चन आए कि इनमें से कौन सा नहीं हो सकता, तो आपने मैक्सिमम वैल्यू मालूम कर लेनी है और मिनिमम मालूम कर लेनी है। जो वैल्यूज़ इनके दरमियान में आएंगी वो हो सकता है, जो इनके अलावा आएंगी वो नहीं हो सकता। ठीक है, तो मैक्सिमम देख लेते हैं, A plus B six plus eight कितना आएगा, आ, ये क्या आ जाएगा, ये आ गया चौदह। ठीक है, ए है सिक्स और बी है एट, तो जवाब क्या आ जाएगा, आठ में से छः निकाले तो दो मोड है, तो जवाब क्या आएगा प्लस टू। अब यहाँ पे जो इसका रिजल्टेंट होगा ये मिनिमम और मैक्सिमम से लेके जितने भी होंगे नंबर सारा इसके रिजल्टेंट होंगे, दो से लेके चौदह तक ये सारे जो हैं इन दो वेक्टर्स के रिजल्टेंट होंगे, यानी कि दो और चौदह के दरमियान तीन भी होगा, चार भी होगा, पाँच भी होगा। तो यहाँ पे देखो चौदह भी होगा रिजल्टेंट, दो भी आ रहा है और दस भी दो और चौदह के दरमियान में ही आ रहा है, लेकिन जो सोलह है वो चौदह से बड़ा हो गया, तो ये वाला रिजल्टेंट इसका नहीं होगा। ठीक है, तो करेक्ट आंसर जो है वो है सी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, a vector S of magnitude 6 and another vector T have sum of magnitude, magnitude 12. एक vector S है जिसका मैग्नीट्यूड 6 है और एक और vector T, लेकिन उसका मैग्नीट्यूड नहीं दिया हुआ, have sum of magnitude 12, यानी कि T और S दोनों का मिला के सम दिया हुआ है 12। अब यहाँ पे वो पूछ रहे हैं vector T के बारे में पूछ रहे हैं, must be perpendicular to S, ये इसके परपेंडिकुलर होगा, या must have magnitude of at least 6 but, uh, but no more than 18। अब यहाँ पे एक्चुअली वो T की, T vector की मैक्सिमम कितनी वैल्यू हो सकती है और मिनिमम कितनी वैल्यू हो सकती है वो पूछ रहे हैं। तो ये वाला वैल्यूज जिस जब भी किसी वेक्टर की मैक्सिमम मिनिमम वैल्यू पूछ रहे हो तो वो भी हम आर, आर मैक्सिमम और आर मिनिमम वाले फार्मूले से कैलकुलेट कर सकते हैं। यहाँ पे डाटा क्या दिया हुआ है, एक तो एस वेक्टर दिया हुआ है, कितना दिया हुआ है सिक्स, और दूसरा टी और एस दोनों का सम दिया हुआ है वो कितना है ट्वेल्व। और इसी को मैं क्या कह सकती हूँ, इसी को मैं रिजल्टेंट भी कह सकती हूँ और इसी को मैं टी माइनस एस भी कह सकती हूँ। ठीक है, क्यों? क्योंकि ये भी रिजल्टेंट है, ये भी रिजल्टेंट है। अब एक जो आर मैक्सिमम होता है वो किसके बराबर होता है, आर मैक्सिमम बराबर होता है टी पहला वेक्टर प्लस दूसरा वेक्टर। ठीक है, अब देखो यहाँ पे रिजल्टेंट कितना दिया हुआ है, रिजल्टेंट दिया हुआ है ट्वेल्व, तो इसकी जगह मैं यहाँ लिखती हूँ ट्वेल्व, ठीक है। और टी जो है वो दिया नहीं हुआ, टी की एक वैल्यू मैक्सिमम पूछ रही पूछी है और एक मिनिमम, तो एक वैल्यू जो आर मैक्सिमम से निकल आएगी, एक वैल्यू जो वो आर मिनिमम से निकल आएगी। तो एस कितना दिया हुआ है, एक्स दिया हुआ है सिक्स, ठीक है। अब सिक्स में कितना टी जमा, टी की वैल्यू कितनी जमा करेंगे कि ये क्या आ जाएगा, ट्वेल्व आ जाए, ठीक है। तो टी की जगह अगर मैं सिक्स पुट करूँगी तो ये ट्वेल्व आ जाएगा। तो टी की एक वैल्यू जो आ गई सिक्स आ गई, ठीक है। तो एक वैल्यू ये आ गई और दूसरी वैल्यू जो है वो आर मिनिमम से कैलकुलेट कर सकते हैं, वो किसके बराबर है, T minus S. R minimum भी क्या है, ट्वेल्व है, ठीक है। और यहाँ पे माइनस और एस कितना है, सिक्स। अब यहाँ पे टी की मैं कितनी वैल्यू पुट करूँ कि ट्वेल्व आ जाए, ये माइनस हो के छः माइनस हो के ट्वेल्व आ जाए, तो यहाँ पे अट्ठारह अगर मैं पुट करूँगी तो अट्ठारह में से छः निकालेंगे तो क्या आ जाएगी, ट्वेल्व आ जाएगी। तो यहाँ पे टी की वैल्यू क्या आ गई, अठारह। तो टी वेक्टर की मैक्सिमम वैल्यू एटीन आ गई और टी वेक्टर की मिनिमम वैल्यू कितनी आ गई, सिक्स। तो इसकी वैल्यू जो सिक्स और एटीन के दरमियान में होंगी। अब यहाँ पे मिनिमम वैल्यू कब होगी, जब एंगल ज़ीरो होगा। जब एंगल ज़ीरो, जब एंगल ज़ीरो होता है तभी आर मैक्सिमम ये वाला फार्मूला निकल के आता है ना, जब पिछला जो पैरेललोग्राम वाला लेक्चर है उसमें ये निकाला हुआ है हमने। और आर मिनिमम कब होगी, जब थीटा जो होगा वो वन एटी होगा, ठीक है, जब टी और एस जो है दोनों एंटी पैरेलल होंगे, ठीक है। आर मिनिमम कब निकल के आया था पिछले लेक्चर में, ये वाला फार्मूला कब निकल के आया था, जब थीटा वन एटी था, ठीक है। तो ये था हमारा ये वाला क्वेश्चन। अब नेक्स्ट देखते हैं कि क्वेश्चन टेन में क्या लिखा हुआ है, ठीक है। क्वेश्चन टेन में क्या कह रहे हैं, the resultant of two forces, दो फोर्सेस हैं ऑफ इक्वल मैग्नीट्यूड, दो फोर्सेस हैं, उन फोर्सेस का मैग्नीट्यूड इक्वल है, is also equal to magnitude of forces. दो फोर्सेस हैं, उन फोर्सेस का मैग्नीट्यूड इक्वल है और फिर उनका जो रिजल्टेंट है वो भी फोर्स के मैग्नीट्यूड के इक्वल है। लेट्स से कि ये एफ वन है, ठीक है, और एक फोर्स है एफ टू, दोनों का मैग्नीट्यूड जो है वो सेम है। लेट्स से कि दोनों का सेम हम एफ कह लेते हैं, इसका भी एफ है, इसका भी एफ है। और फिर कह रहे हैं कि the resultant of two forces of equal magnitude, इनका जो रिजल्टेंट है वो भी क्या है, वो भी इक्वल है, इन्हीं के इक्वल है, तो उसको भी हम यहाँ पे आर कह लेते हैं, यानी कि आर भी एफ के बराबर है, एफ टू भी एफ के बराबर है, एफ वन भी एफ के बराबर है, ये रिजल्टेंट भी बराबर है, ठीक है। तो पूछ क्या रहे हैं, द एंगल बिटवीन फोर्सेस, ये एफ वन और एफ टू के दरमियान एंगल मालूम करना है, वही सेम फॉर्मूला, रिजल्टेंट का फॉर्मूला क्या है, R is equal to under root पहले वेक्टर का स्क्वायर प्लस दूसरे वेक्टर का स्क्वायर, दो वेक्टर यही वाले हैं ना, प्लस टू पहला वेक्टर दूसरा वेक्टर और कॉस थीटा। तो ये एंगल जो है यहाँ पे मालूम करना है। आर कितना है, आर भी एफ के बराबर है, एफ वन भी किसके बराबर है, एफ के बराबर है, F square plus F two भी किसके बराबर है, एफ के बराबर है, प्लस टू एफ वन क्या है वो भी एफ है, एफ टू भी एफ है, और ये कॉस थीटा, ठीक है। अब यहाँ पे, अ, इसको आप फर्दर कैलकुलेट करें तो F square F square two F square हो जाएगा, प्लस तो ये टू ये एफ एफ से मल्टीप्लाई हो के एफ स्क्वायर कॉस थीटा। अब यहाँ पे फर्दर इसको दोनों का स्क्वायर ले लेते हैं तो ये स्क्वायर हो जाएगा, स्क्वायर रूट ख़त्म हो जाएगा यहाँ से, तो ये two F square plus two F square cos theta, ये टू एफ स्क्वायर इधर जाके माइनस हो जाएगा, two F square is equal to two F square cos theta. F square में से टू एफ स्क्वायर निकालो तो कितना हो जाएगा, माइनस एफ स्क्वायर। अब यहाँ पे देखो two F square cos theta, ये जो है टू एफ स्क्वायर इधर जाके डिवाइड हो जाएगा तो कोस थीटा हमारे पास किसके बराबर आ जाएगा, माइनस एफ स्क्वायर, ये इधर जाके क्या हो गया, डिवाइड हो गया, तो ये कट गया, तो ये माइनस वन बाई टू आ गया। अब यहाँ पे थीटा कितना पुट करेंगे कि जवाब जो होता है वो वन माइनस वन बाई टू आ जाता है। ये आपने याद रखना है कि जो कोस वन ट्वेंटी होता है ना वो माइनस वन बाई टू के बराबर होता है, और जो कोस सिक्सटी होता है वो वन बाई टू के बराबर होता है, ठीक है। अब यहाँ पे माइनस वन बाई टू आया ना, cos is equal cos theta is equal to minus one by two, तो माइनस वन बाई टू थीटा कितना पुट करके माइनस वन बाई टू आता है, वन ट्वेंटी पुट करके माइनस वन बाई टू, तो थीटा यहाँ पे कितना आ जाएगा, वन ट्वेंटी। तो ये वाला क्या आ जाएगा, आंसर आ जाएगा इसका। एक न्यूमेरिकल है, if A plus B square is equal to A square B, what is the angle. इसमें भी एंगल ही पूछा है। अब यहाँ पे ये देखो, ये A mod A plus B mod ये किसको शो कर रहा है, ये रिजल्टेंट को शो कर रहा है, ठीक है। अगर इसका स्क्वायर है तो ये रिजल्टेंट का स्क्वायर है। अब ये रिजल्टेंट का स्क्वायर वो कह रहे हैं कि A square plus B square के बराबर आया, तो थीटा कितना पुट करके इतना आएगा। अब वही आर स्क्वायर जो है, यही फार्मूला लिख लूँ अगर मैं, A square plus B square plus two A B cos theta, तो आर स्क्वायर जो है ये आर है ना, तो आर स्क्वायर जो है ए स्क्वायर plus B square के बराबर कब आएगा, थीटा मैं कितना पुट करूँगी तो ये आ जाएगा। ऑफ कोर्स थीटा जो है यहाँ पे जब मैं 90 पुट करूँगी, two A B cos 90, cos 90 क्या हो जाएगा, ये सारा ज़ीरो हो जाएगा, तो आर स्क्वायर जो है वो A square plus B square के बराबर आ जाएगा। इसको ऐसे भी लिख सकते हैं A plus B mod square, ठीक है। तो थीटा जब मैंने 90 पुट किया यहाँ पे, इसमें फॉर्मूला में थीटा 90 पुट किया तो क्या आ गया, रिजल्टेंट स्क्वायर, ये जो है ये रिजल्टेंट ही है, तो रिजल्टेंट स्क्वायर कितना आ गया, A square plus B square के बराबर आ गया। तो थीटा क्या आ जाएगा, 90 पे ये आंसर आ जाएगा।